Hey everyone, this is Priyash Patel, you are welcome on the online YouTube platform of Priyash Sir Vidyapit दोस्तों, I know कि last two weeks से हमारी इस चैनल के उपर कोई भी अपडेट नहीं थी लेकिन आप सबको पता ही होगा कि मैं मेरे Math 3 के कोर्स के अंदर बीजी था उसको अपडेट कर रहा था, उसमें वीडियोस एड़ कर रहा था उनको थोड़े बहुत वीडियोस की जरूरत थी, तो उसके पीछे में लगा हुआ था लेकिन दोस्तों, अगर आप इस बार Engineering में Admission ले रहे हो Pharmacy में ले रहे हो, D2D में ले रहे हो, या फिर Engineering कर रहे हो तो आपको ये वीडियो बहुत helpful होने वाली है, और इस वीडियो को last तक जरूर देखना और मैं try करूगा कि अब से हर एक week में 3 वीडियो minimum हमारी चैनल के उपर आएगी जो आपको at least Engineering, Pharmacy, Diploma, Degree, कुछ भी आप कर रहे हो, उसमें support करती रहे और GTU के जितने भी circular है, हम यहाँ पे direct live session करके GTU के circular update कर देगे दोस्तो, simple और उससे पहले अगर आपको instant update चाहिए, तो नीचे Instagram की link और Telegram की link हमारी दी है Instagram प्रियेसर विद्यापिट, सेम नाम और Telegram प्रियेसर विद्यापिट, आप हमें वहाँ पे follow कर लेना तो अगर वीडियो ना बन सके, तो आपको वहाँ से भी notification मिलती ही रहेगी देखो दोस्तो, बहुत सारे platform के उपर, या फिर बहुत सारे college में जब आप जाओगे तब आपको ऐसा कहा जाएगा, कि engine running के दोरान आप ये कर लो, आप ये सीख लो, ये सीख लो, वो सीख लो, आपको job में बहुत helpful होगा कभी-कभी तो मैंने ऐसा भी सुना है, कि आप chemical branch के हो, तो आपको computer के coding सिखाते है या फिर आप मान लो, mechanical branch के हो, तो आपको computer के coding सिखाते है या फिर आप chemical branch के हो, आपको coding सिखाते है coding में C, C++, Java, या फिर application कैसे develop करे, ये कैसे करे, वो कैसे करे जबत ध्यान से आप सोचो, logic समझो, अगर आपने mechanical branch में admission लिया है तो आप coding क्यों सीख रहे हो, अगर आपको coding ही सीखना था, application बनाने का coding या फिर कोई भी coding हो, कोई software development का coding, website development का coding तो फिर computer राइटी में admission क्यों नहीं दिया भाई लोग आपने यहाँ पर होगा क्या बेटा, कि आप जब कोई भी company में जाते हो, तो आपकी degree की value होती है जब आप mechanical engineering करते हो, और फिर coding सीखते हो, तो आप ऐसा मत मान लो कि आपको TCS में ले लेगे, आपको coding हाता है उसके वज़े से आपको computer related कोई भी company में ले लेगे अरे दोस्तो, computer और IT में already इतने सारे students admission ले रहे है और अच्छे अच्छे college में, अच्छे अच्छे ranker students, computer IT field के और जा रहे है तो अगर वो computer IT field के उपर से अच्छे लोग ले रहे हैं, तो company वाले पहले उनको लेगे या फिर आपने mechanical किया है, chemical किया है, electrical किया है, भली coding का course किया है कितने भी rupees देखी किया हो, कहीं से भी क्यों न किया हो, तो आपको ले लेगे देखो, अब जब engineering करते हो ना, तो आपके mind में ऐसा डाला होता है, कि engineering के बाद job नहीं है engineering के बाद job, आप मुझे देख लो, मैं free नहीं होता हूँ, youtube पे आके videos डालने के लिए मैं मेरे offline के schedule में इतना भी easy cup कभी कभी हो जाता हूँ, तो ये videos अभी भी मान लो रात के 10.45 हुए है, मैं अब ये video बना रहा हूँ, जब मेरे घर में सब लोक्स हो गए है और ये setup पूरा मैंने मेरे घर पे कर दिया, क्योंकि class पे जाने का time रात को नहीं मिलता था, और फिर समझ सकते हूँ, पूरे दिन काम किया, और थो थोड़ा lazy feel आता के class पे जाके कहा video record करें, तो हमने ये smart board वाला setup घर पे किया, अब मैं जब पढ़ता था engineering के time, mechanical मैं से, तब मेरे mind में भी ऐसा ही था, और यार job नहीं मिलेगी, मैं ये सीख लो, वो सीख लो, फलारा कर लो, ढेकरा कर लो, और मेरी salary 80,000 हो जाए, 90,000 हो जाए, जितने ही बाहर निकलो, ऐसा कभी कुछ होता नहीं है, ये सारे सपने है, प सपने, तो सपने ही रह जाते हैं, सब को पता है, और हम लोग सपने देख में नहीं में तो बहुत माहिद है, देख लेते हैं, बड़े-बड़े सपने, फिर होता तो कुछ नहीं होता है, करने जाए तब कुछ नहीं होता है, हाँ, कहीं पर कोई admission लेना है, 40,000, 50,000 बरके य क्या फाइदा है, अब जब मैं college में था, तब मैंने मेरा goal decide कर लिया था, कि mechanical engineering के बाद मैं professor ही बनने वाला हूँ, और professor नहीं बनूगा तो 8, 9, 10, 11, 12 वाले student को पढ़ा हूँगा, engineering वाले student को पढ़ा हूँगा, तो आज मैं वहीं कर रहा हूँ, student को पढ़ा ही रहा हूँ, तो मैंने mechanical किया है, तो मुझे ऐसा नहीं कि mechanical में job नहीं है, कोई भी branch ऐसी ले लो जिसमें job नहीं है, साकर कोई बोलता है, तो मेरे पास ऐसे बहुत सारे students हर बार यहां से हमारी academy में से pass out होते हैं, जो engineering के classes, coaching में आये होते हैं, और वो लोग बहुत अच्छे अच्छे result के स साथ निकलते हैं, concept के साथ निकलते हैं, और और सुनना ध्यान से और अच्छी अच्छी जगा पे admission लेते हैं, विश्व कर्मा का मेरा एक student है, उसने विश्व कर्मा में से engineering किया, नहीं कोई बार coaching center में गया, हमारे वहां पे वो आता था, वो मेरा extraordinary student है, मैं उसको थोड़ा बहुत पड़ाता था, उसके बाद मैं तो computer engineer हूँ नहीं, मैं तो maths वाला सहर हूँ, तो मैंने उसको maths पूरा समझाया था, 1-2-4 में, उसने maths में एक रेट सभी branch में आये, उसके बाद उसने तो कभी C, C++, किसी भी language का coaching कहीं पे नहीं रखवाया, हां, उसके friends से उसको जरू बहुत उसको guide करते थे, तो बाकी का वो खुद भी सीखा, ऐसा नहीं कि हर बार दूसरी जगा पे जाके ही आप कुछ न कुछ सीख सकते हो, और पहले semester वाले student, second semester वाले अगर आप student हो, third semester हो, fourth semester, तो इस semester में तो आपको आपके college के 6 subject के अलावा और कुछ भी चीज़े करनी नहीं चाहिए, simple है, आप उस 6 subject को पूरा दो, आपको क्या पता B.E. करने के बाद, आपको E.M.E. करने के लिए gate की exam देनी है, तो gate का exam का जो syllabus होता है, यही आपके सारे subjects होते हैं, तब जाके आप 52 subjects को वापिस पढ़ने बैठते हो, तो अभी से हर semester में 6 subject आते हो, उसके क्य उसका fundamental clear करो, fundamental strong करो, concept strong करो, उसके उपर पूरी जीजान महनत लगा दो, उस semester के उपर महनत लगा दो, उस semester में 8 plus SPI लाओ, 9 plus SPI लाओ, 9.5 plus SPI लाओ, हर एक semester में 9.5 plus SPI लाओ, फिर मुझे बोलना अगर आपको job नहीं मिलती है, कौन रोगता है आपको job लेने से, बाकी mechanical करक करके coding सिखना सिरू करो, EC करके coding सिखना सुरू करो, chemical में coding सिखना सुरू करो, भाई computer IT को तो इन लोगोंने business मना के रखा हुआ है, कोई भी अभी तो application develop करता है, computer ना हो ना engineer, तो भी application develop कर देता है, लेकिन ऐसे होते हैं, बहुत कम लोग होते हैं, आप आपकी field से आगे अलग जगा पे जाओगे, तो अच्छी अच्छी company में आपको job नहीं मिलने वाली है, क्योंकि आपका background होगा mechanical, chemical, civil का और आप coding कर रहे होगे, तो आप आपका private कुछ कर सकते हो, बाकि अच्छी अच्छी जगा पे आप नहीं, और अगर आग वहे, तो ऐसे भी होते हैं, 10,000 में से एक बंदा ऐसा भी होगा, जो जायेगा भी, लेकिन आप 10,000 में से एक बंदे में आने से अच्छा है, mechanical वाले जो 10,000 बंदे हैं, उसमें से 500 लोगों को या 1000 लोगों को job मिलती है, उसमें हमाजाएं, क्योंकि हमारी जो field ली है, उसका तो हमें respect होना चाहिए ना, तो जितने भी engineering में आए हो, आप diploma में हो, डिगरी में, दूसरी कोई चीज करने का अभी सोचो मत, आपके semester के उपर पूरी जी, जान, मैनत लगाओ, लेखो, पैसा by default product है, अभी से आप salary का सोचोगे, तो कोई फाइदा नहीं है, job आपको वैसे भी अभी से नहीं मिलने वाली, पहले semester क बैड़े के आपर सोचोगे, मेरी job मिल जाएगी, यहाँ पर मिलेगी, मेरे friend को तो नहीं मिले, तो क्या मेरे को मिलेगी, यह कुछ फाइदा नहीं है, wasting of time है, यह सब decide होता है, चार साल के बाद, आपके result के उपर, आपके चार साल के performance के उपर, आपके concept के उपर, आपने कित आ रहा है skills का, आपके पास कितना भी knowledge क्यों ना हो, लेकिन आपके पास कोई skill ही नहीं है, उस knowledge को re-present करने की, उस knowledge को बाहर लाने की, तो कभी knowledge आपको काम में नहीं आने वाला है, knowledge वही काम में आता है, जो garbage नवने, garbage अगर बन गया, तो फिर वो knowledge कुछ काम का नहीं है, तो उसके लिए आप skill के उपर focus करो, आपकी language के उपर focus करो, आप गुजराती medium से हो, तो Hindi बोलने का try करो, English बोलने का try करो, वो सब skills सीखो, वो काम में आने वाला है, उसके उपर आप approaches करो, उसके उपर अगर पैसे लगाने हो, तो उसके उपर पैसे लगाओ, और उसमें से कुछ और जहां पर आप पैसे लगाते हो, मानलो वो 100 rupees भी क्यों नहों, मैं मेरे English speaking के course में, जो students हमारे Boomy Madam का course है, उसमें जो joint होते हो, बले उसकी price 200 rupees हो, 150 rupees हो, 300 हो, 300 हो, 300 हो, मैं उनको बोलता हूँ, कि 150 rupees है, 200 rupees है, 250 rupees, कोई बड़ी amount नहीं है, उतनी amount से तो double या, तीन बुनी amount, तो हम एक movie देखने चाते हैं, तब खर्च करके आते हैं, और शायद उसके ज्यादा rupees का तो रोज का petrol हमारा जाता होगा, लेकिन उस 140 या 200 rupees में से decide करो, कि मैं English सीखूगा, और उस English में से पर मन्थ 20 अजार, 25 अजार, 30 अजार, 40 अजार वाली job लोगा, तब जाके वो 200 rupees 300 rupees ओ, 300 rupees वो भी waste of money आपके बनेगे, तो कुछ जब आप देते हों, उसमें से multiply by 100 बाहर निकालने की आपकी capacity होगी, तो ही वो आपके लिए worth होगा, तो I hope मैं कौन सा संदेशा आपको देने चाहता था, student पूछते थे कि मैं admission low, ना लू, क्या करू, क्या ना करू, तो दोस्त admission low, लेकिन जो भी semester के उपर focus कर रहे हो, वो semester को पूरा करो, उसको अच्छे से करो, बाकी कोई भी चीजों के उपर कभी focus मत करो, I think, आपको मुरह message मिल गया है, तो आप आपके semester की पढ़ाई के उपर focus करोगे, अभी भी चैनल को subscribe ना किया, तो आपने सारे friends में इस वीडिय करें, और साथ में Instagram और Telegram प्रिये सर वीडिया पिर सेम नाम से अकाउंटे, description box में उसके link दीए, हमें वहाँ पे भी follow कर लीजे, मिलते हैं next video में, till then bye bye, take care